राधे राधे दोस्तों निसाज एवर ग्रीन वर्ड में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों यदि आप सभी कार्तिक माह का पूरा लाब उठाना चाहते हैं तो इस माह की रमा एकदसी का व्रत चरूर रखिए और यदि व्रत रख रहे हैं या नहीं भी रख रहे हैं तो भी आप ब्रत कथा अवश्य सुने कोई भी ब्रत हो बिना उसकी कथा सुने वो ब्रत पूरा नहीं होता है यदि आप पूरे साल भजन कीरतन पूजा दान माला जब तब इत्यादी नहीं करते हैं तो आप कार्तिक माह में अवश्य करें क्योंकि कार्तिक माह अपने आप में ही इत बढ़ जाता है हर साल कार्थिक मास के कृष्ण पक्ष की एकदसी को रमा एकदसी होती है इस साल रमा एकदसी व्रत 21 अक्टूबर को है इस दिन भगवान विश्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है माता लक्ष्मी के नाम पर ही इस एकदसी का नाम रमा एकदसी प जो लोग रमा एकदसी का व्रत रखते हैं उन्हें व्रत कथा अवश्य सुननी चाहिए मान्यता है कि ऐसे करने से सुभफल की प्राप्ती होती है और हर मनुकामना पूरी हो जाती है तो आईए जानते हैं रमा एकदसी व्रत की संपूर्ण कथा प्राचीन काल में मुचुकुंद नाम का एक राजा था जिसकी इंद्र के साथ मित्रता थी और साथ ही यम, कुबेर, वरुन और विभीशन भी उसके मित्र थे यह राजा बड़ा धर्मात्मा, विश्नु भक्त और न्याय के साथ राज करता था, उस राजा की एक कन्या थी जिसका नाम चंद्रभागा था, उस कन्या का विवाह चंद्रसेन के पुत्र सोभन के साथ हुआ था, एक समय वह सोभन ससुराल आया, उन्ही दिनों जल्द ही आ गया, तो चंद्रभागा के मन में अतियंत सोचुतपन हुआ कि मेरे पती अतियंत दुर्बल है और मेरे पिता की आग्या अतिकठोर है, दसमी को राजा ने ढोल बजवा कर सारे राज्य में यह घोषना करवा दी की एका दसी को भोजन नहीं करना चाहिए, ढोल की घोषन सुनते ही सोभन को अतियंत चिंता हुई और अपनी पत्नी से कहा कि हे प्रिये, अब क्या करना चाहिए, मैं किसी प्रकार भी भूख सहन नहीं कर सकूँगा, ऐसा उपाय बतलाओ की जिससे मेरे प्रान बच सके, अन्यथा मेरे प्रान अवश्य चले जाएंगे चंद्रभागा कहने लगी की, हे स्वामी, मेरे पिता के राज में एका दसी के दिन कोई भी भोजन नहीं करता, हाथी, घोडा, उट, बिल्ली, गव, आदी भी, त्रिन, अन, जल, आदी, ग्रहन नहीं कर सकते, फिर मनुष्य का तो क्या ही कहना है, यदि आप भोजन करना च चले जाईए, क्योंकि यदि आप यहीं रहना चाहते हैं, तो आपको अवश्यवरत करना पड़ेगा, ऐसा सुनकर सोभन कहने लगा कि, हे प्रिये, मैं अवश्यवरत करूंगा, जो भाग्य में होगा, वह देखा जाएगा, इस प्रकार से विचार कर सोभन निवरत रख ल होने लगा, जब सोर्य नारायन अस्त हो गए और रात्री को जागरन का समय आया, तो बैश्नवों को अतियंत हर्स हुआ, परंतु सोभन के लिए अतियंत दुखदाई हुआ, प्राता काल होते ही सोभन के प्रान निकल गए, तब राजा ने सुगंधित कास्ट से उसका दाह संसकार करवाया, परंतु चंद्रभागा ने अपने पिता की आग्या से अपने सरीर को दगध नहीं किया, और सोभन की अंतिये श्टिक्रिया के बाद अपने पिता के घर में ही रहने लगी, रमा एकदसी के प्रभाव से सोभन को मंद्रा चल परबत पर धन धान्य से युक स्वर्ण के खंभों पर निर्मित अनेक प्रकार की स्फटिक मनियों से सुसोभित भवन में बहुमूल्य वस्त्रा भूशनों तथा छत्र वचवर से विभूसित गंधर्व और अपसराओं से युक्त सिंगासन पर आरुन ऐसा सोभायमान होता था मानों दूसरा इंद्र व करता हुआ घूमता घूमता उधर जा निकला और उसने सोभन को पहचान कर कि यह तो राजा का जमाई सोभन है उसके निकट गया सोभन भी उसे पहचान कर अपने आसन से उठकर उसके पास आया और प्रणाम करके कुसल प्रस्ण किया ब्राम्हान ने कहा कि राजा मुचुक और आपकी पतनी कुशल से हैं नगर में भी सब प्रकार से कुशल है परन्तु हे राजन हमें आश्चर्य हो रहा है आप अपना वृतांत कहिए कि ऐसा सुन्दर नगर जो न कभी देखा न सुना आपको कैसे प्राप्त हुआ तब सोभन बोला कि कारतिक कृष्ण की रमाई का दसी का ब्रत करने से मुझे यह नगर प्राप्त हुआ परन्तु यह आई स्थिर है यह स्थिर हो जाए ऐसा उपाय कीजिए ब्राम्हन कहने लगा कि हे राजन यह स्थिर क्यों नहीं है और कैसे स्थिर हो सकता है आप बताईए फिर मैं आवश यही वह उपाय करूँगा मेरी इस बात को आप मिथ्या न समझिये सोभन ने कहा कि मैंने इस ब्रत को स्रद्धा रहित होकर किया है अतह यह सब कुछ आई स्थिर है यदि आप मुचुकुन्द की कन्या चंद्रभागा को यह सब वृतांत कहे तो यह स्थिर हो सकता है ऐसा सुनकर उस स्रेश ब्राम्हन ने अपने नगर लोटकर चंद्रभागा से सब वृतांत कह सुनाया ब्राम्हन के वचन सुनकर चंद्रभागा बड़ी प्रसनता से ब्राम्हन से कहने लगी कि हे ब्राम्हन यह सब बाते अपने प्रत्यक्ष देखा है या स्वपन की बात ब्राम्हन कहने लगा कि हे पुत्री मैंने महावन में तुम्हारे पती को प्रत्यक्ष देखा है साथ ही किसी से विजय ना हो ऐसा देवताओं के नगर के समान उसका नगर भी देखा है उन्होंने यह भी कहा कि यह स्थिर नहीं है जिस प्रकार वह स्थिर रह सके सो उपाय करन चाहिए चंद्रभागा कहने लगी कि हे विप्र तुम मुझे वहां ले चलो मुझे पती देव के दर्सन की तीवर लालसा है मैं अपने किये हुए पुन्य से उस नगर को स्थिर बना दूंगी आप ऐसा कायर कीजिए जिससे उनका हमारा संयोग हो क्योंकि वियोगी को मिला द रिसी के आश्रम पर गया वामदेव जी ने सारी बात सुनकर वेद मंत्रों के उचारण से चंद्रभागा का अभिशेक कर दिया तब रिसी के मंत्र के प्रभाव और एकदसी के व्रत से चंद्रभागा का शरीर दिव्य हो गया और वह दिव्य गती को प्राप्त हुई इसक के बाद बड़ी प्रसनता के साथ अपने पती के निकट गई अपनी प्रियपत्नी को आते देख सोभन अतिप्रसन्न हुआ और उसे बुला कर अपनी बाई तरफ बिठा लिया चंद्रभागा कहने लगी कि हे प्रान्नात आप मेरे पूर्णी को ग्रहन कीजिए मैंने अपने पिता के घर जब मैं आठ वर्स की थी तब से विधी पूर्वक एका दसी के ब्रत को स्रध्धा पूर्वक करती आ रही हूँ इस पूर्णी के प्रताप से आप का यह नगर स्थिर हो जाएगा तथा समस्त कर्मों से युक्त होकर प्रलय के अंत तक रहेगा इस प्रकार इन यह रमा एका दसी का महात्मे आपको सुनाया है जो मनुष्य इस वर्त को करते हैं उनके ब्रह्म हत्या इत्यादी जैसे समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं कृष्णपक्ष और सुकलपक्ष दोनों ही एका दसीया समान है इन में कोई भेदभाव नहीं है दोनों समान फल देती हैं जो मनुष्य इस महात्मे को पढ़ते अथवा सुनते हैं वे समस्त पापों से छूट कर विष्णु लोग को प्राप्त होते हैं तो दोस्तों वीडियो को लाश्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियो पसंद आया तो लाइक की लिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए जय स्री राधे जय स्री कृष्णा